नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं धनु लग्न की kundli में यदि केतु अष्टम भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं धनु लग्न की kundli में कर्क राशि का केतु किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न से गिनेंगे एंटी क्लॉकवाइज तो ये आएगा नौवां भाव, नवम भाव, सॉरी अष्टम भाव, आठवां भाव। आठवां भाव बताता है हमारे लॉन्ग लाइफ को, कितना लंबा जीवन रहेगा हमारा। आठवें भाव से ससुराल पक्ष भी देखा जाता है। कोई भी गुप्त प्राप्तियां, गुप्त धन, गड़ा हुआ धन, इस प्रकार की जो भी बातें सब अष्टम भाव से जानते हैं। अभी कर्क राशि है और केतु बैठे हैं तो, तो बात तय है कि जो भी धनु लग्न का जातक होगा उसके लिए उम्र को बढ़ाने वाला प्लैनेट कौन है? चंद्रमा। चंद्रमा अगर बली हो, जैसे चंद्रमा इस घर का स्वामी यहां बैठ जाए अगर, क्या कमाल का अष्टम भाव बन जाएगा। एक तो वो उच्च का हो गया और दूसरा वो विपरीत राजयोग में इन्वॉल्व हो गया। एक शर्त यह है कि इसमें तीन छः आठ बारह वाले प्लैनेट ही होने चाहिए। भाई अगर चंद्रमा के साथ कोई और प्लैनेट आ जाता है, हाँ वो ठीक है। कई दफ़ा क्या होता है कि किसी प्लैनेट के पास दो दो हाउसेस की लॉर्डशिप है, जैसे मंगल के पास पंचम की भी है और बारहवें की भी है, लेकिन बारहवें की लॉर्डशिप अगर है, वो अगर इन्वॉल्व हो रहा है विपरीत राजयोग में तो वो कंसिडर किया जाएगा, अदरवाइज उसको विपरीत राजयोग भंग माना जाएगा कि भाई प्लैनेट इसका इसमें तो बैठ रहा था लेकिन उसके साथ में दूसरे प्लैनेट भी आ गए जिसके हाथ आ, मतलब सिर्फ केंद्रा का लॉर्डशिप है या एकादश भाव का लॉर्डशिप है, द्वादश दूसरे का है, लेकिन वो तीन छः आठ बारह में इंक्लूड नहीं हो रहा है। अगर वो नहीं होगा तो फिर विपरीत राजयोग भंग माना जाएगा। ठीक है, तो ये एक ऐसा विपरीत राजयोग है जिसमें कोई ग्रह उच्च का होकर विपरीत राजयोग बना रहा है। बहुत बली, उम्र बहुत ज्यादा होगी, कोई समस्या ही नहीं है उम्र की, तो क्लियर होगा। तो चंद्रमा, लेकिन इसमें एक समस्या क्या है, चंद्रमा तो बहुत बली हो गया आपका, बहुत ज्यादा बली है। केतु को हमने सिग्निफाई कर रखा है कि ठीक है वाटर साइंस में और आ, फायर साइन में ये सामान्यतः अच्छा फल देता है, लेकिन जैसे मंगल कर्क राशि में उसके मित्र की राशि है, चंद्रमा की राशि है, फिर भी नीच का फल देता है, ऐसे ही केतु यहां कर्क राशि में तब तक फेवर नहीं करेगा जब तक चंद्रमा लग्न से केंद्र में ना आ जाए या वो इस हाउस में आके ना बैठा हो।
तो इस चीज़ को ध्यान देना। जैसे मान लीजिए चंद्रमा बहुत बली है, यहाँ पर बैठ गया, फिर भी हम उसको नीच भंग में नहीं गिनेंगे। हम इतना ही कह सकते हैं आपकी उम्र बहुत ज़्यादा है, लेकिन इंस्टेंटेनियस इफेक्ट को कमज़ोर करेगा केतु। ऐसा कहते हैं कि जब कोई प्लैनेट उच्च का हो जाता है तो हाउस का मतलब एकदम उसने जितना उसके पास टोटल नेट रिजल्ट था वो अपने दिल खोल के दान दिया उसने सेवेंटी परसेंट। तो जब उच्च का कोई प्लैनेट हो जाता है उस कंडीशन में घर को खराब करने वाले प्लैनेट के पास ज़्यादा कुछ एजेंडा रह नहीं जाता है। ठीक है, उम्र तो आपकी बड़ी है, ठीक है, ससुराल पक्ष से आपकी कम बातचीत होती है, ससुराल पक्ष से थोड़ी अनबन भी रह सकती है, लेकिन रिजल्टेंट को रोकने वाला नहीं, क्योंकि घर का स्वामी उच्च का हो गया है। भाई आप पता लगा छः महीने में एक साल में कभी ससुराल वालों से मिलते हैं, फोन पे ऐसा लगता है अनबन है, लेकिन जैसे सामने आते हैं सब तकरार मिट जाती है। कारण रिजल्टेंट बहुत ज़्यादा बली है, घर का स्वामी बहुत बली है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि घर के स्वामी के पास रिजल्ट को खराब या अच्छा करने की नेट पावर रिजर्व्ड रहती है। क्लियर हो गया? हम ये मान रहे हैं अकेला केतु यहां पर इंस्टेंटेनियस इफेक्ट को कमजोर कर रहा है। इसमें हम ये भी कह सकते हैं कि भाई प्रथम दृष्टा ये भी लग सकता है आपके एक्सटर्नल सेक्सुअल ऑर्गन में कोई कमी, हल्की फुल्की खारिश रहना, फंगल इन्फेक्शन, कोई एयर, कोई मतलब खुजली के निशान और इसमें चोट के निशान भी रह सकते हैं। लेकिन ये कोई बहुत बड़ी समस्या क्रिएट नहीं कर पा रहा अगर चंद्रमा बली है या वो लग्न से केंद्र में आ गया है तो नीच भंग माना जाएगा, फिर उसको केतु अच्छा फल देने लग जाएंगे। लेकिन अगर वो चंद्रमा केंद्र में नहीं आ रहा है या स्वग्रह नहीं है तो हम इस प्रकार की समस्याओं को जरूर गिनेंगे, यानी ट्रेंड से हटकर केतु फल दे रहा है। वो राशि जल तत्व राशि है, उसके बावजूद भी केतु यहां पर अपना फुल जो पावर उसकी है वो अपने आप को एक्सप्लोर नहीं कर पा रहा है ज़्यादा। इस कंडीशन में कई दफ़ा ये भी हो जाता है कि आदमी अपने कार्य को, अगर चंद्रमा कमज़ोर है स्पेशली तब, तो आदमी अपने कार्य को करने के लिए आ, कहीं ना कहीं तामसिक प्रवृत्तियों की ओर अग्रसर हो सकता है। क्लियर हो गया? यानी जो अकल्ट का नेगेटिव वाला पार्ट है उसको वो इनिशिएट कर सकता है। अगर अष्टम भाव में कभी भी कोई गलत कॉम्बिनेशन आता है, अष्टम भाव का स्वामी भी बली है, तो वो इन सब जो तांत्रिकों के, गलत तांत्रिकों के चक्कर में फंस जाता है। अघोरी साधनाएं, इस प्रकार के विषयों, यानी जो तामसिक प्रवृत्तियां हैं उनसे कुछ पाने की इच्छा करता है, वहां फंस जाता है। चंद्रमा अगर बली है तो आपके रिजल्टेंट को बिगड़ने नहीं देगा।
क्लियर हो गया? अष्टम भाव जीवन में अचानक होने वाले फायदे या नुकसान कराता है। इस कंडीशन में अगर नीच भंग नहीं होता तो कहते हैं कि व्यक्ति को जो इंश्योरेंस वो कराता है, इस प्रकार की कोई भी डेथ, डेथ इंश्योरेंस उसने कराए हैं, उससे कोई खास फायदा नहीं मिलता। जितना उसने इन्वेस्ट किया तो उतना ही करीब करीब रिटर्न उसको मिलता है। सडन गेन, सडन लॉसेज, अब कई लोग उस, इसको पांचवे के साथ अटैच करते हैं सडन के लिए, लेकिन ध्यान रखिएगा पांचवे का अर्थ होगा आपकी इच्छा से किया गया लॉटरी, सट्टा, आपने को पता था इसमें कुछ, और ये फॉर अ शॉर्ट ड्यूरेशन होता है। अब इसमें क्या है, आप जिसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे वो सडनली जो भी कुछ हो रहा है जीवन में वो अष्टम भाव। तो पांचवें भाव की सट्टा या लॉटरी और अष्टम भाव की सडननेस में अंतर समझना है, दोनों को सिनोनिम नहीं मानना है, वो मतलब अलग अलग हैं। कहीं आप इसको पर्यायवाची समझ लें कि सडननेस तो पंचम से भी देख सकते हैं, अष्टम से भी देख सकते हैं, नहीं। अगर चंद्रमा भी कमजोर है, केतु यहां बैठे हुए हैं, तो फिर उम्र कम हो जाती है। क्लियर हो गया? यहां से गिनते हैं दृष्टियों को, एक दो तीन चार पांच। केतु यहां बैठकर दूसरी जल तत्व राशि वृश्चिक राशि पर नजर बनाए हुए, जो इनकी वन ऑफ द फेवरेट राशि है। ये भी गुप्त रहने की बात करता है, ये भी कहीं ना कहीं अपने आप को हाइड रखने का या डिटैचमेंट, संसार से अलगाव की स्थिति पैदा करता है। तो बारहवें भाव में जब सपोर्टिंग एनवायरनमेंट बनता है तो आदमी एक तो निश्चिंत रहता है, ज़्यादा बॉदर नहीं करता, व्यय को लेकर ज़्यादा बॉदर नहीं करता। अब व्यय करवाएगा, जरूर करवाएगा, निश्चित रूप से करवाएगा, लेकिन व्यय को लेकर समस्याएं नहीं खड़ी होती। हम व्यय को लेकर समस्या किसको मानते हैं? जब जातक को लग रहा है मेरे पास तो पैसा ही नहीं है, मैंने क्यों बेमतलब का खर्चा कर दिया। इस प्रकार की समस्या नहीं आती है अगर बारहवें भाव का स्वामी बली हो और उसमें सेटिंग एलिमेंट या दृष्टि डाल रहे प्लैनेट भाव को बली कर रहे हैं। ठीक हो गया? तो केतु बारहवें भाव को यहां बली कर देगा और बारहवें भाव का बलि करने का अर्थ है कि अनिद्रा जैसी समस्याएं नहीं होंगी, शयन का सुख पूरा मिलेगा, चरण जो आपके फुट हैं वो निर्दोष होंगे, उसमें कोई बड़ा दोष दिखाई नहीं देता। शर्त यही है घर का मालिक मंगल भी मजबूत अवस्था में हो। अगर जैसे मंगल बहुत कमजोर अवस्था में तो केतु की दृष्टि क्या है, इंस्टेंटेनियस इफेक्ट को तो पॉजिटिव कर देती है। मतलब आपके जीवन में व्यय भाव को लेकर ऐसा लगता है कि कोई चिंता नहीं रहती है, लेकिन जब वाकई ही कभी-कभी काउंट किया जाता, दूसरों के सामने उसको देखा जाता, तो बहुत बड़ी खामी मिलती है आपके खर्चों को लेकर कि आप पैसा बर्बाद करते हैं। वो भावना या वो विचार तभी बनता है जब बारहवें भाव का स्वामी बहुत कमजोर अवस्था में हो और दृष्टि डालने वाले प्लैनेट का भी कोई खासा बल नहीं मिल रहा है। ठीक, तो हालांकि दृष्टि डालने वाले का बल अभी मिल रहा है, लेकिन भावेश का बल अगर नहीं मिले उस दृष्टि में रिजल्टेंट को वो खराब कर देता है। लेकिन मैंने बताया ना, इंस्टेंटेनियस इफेक्ट को ही हम ज़्यादा फील करते हैं, तुरंत त्वरित प्रथम दृष्टि कोई भी देखे कहेगा नहीं नहीं आपका ट्वेल्थ हाउस तो बहुत अच्छा है, आप अच्छा व्यय करते हैं, अच्छा खर्चा करते हैं, करते भी हैं। मंगल लेकिन अगर कमजोर हो तो उस खर्चे से आपको समय समय पर व्यवधान आ जाते हैं। और इस जब मंगल हमारे खर्चे के लिए जिम्मेदार होता है तो कहीं ना कहीं, क्योंकि भूमिपुत्र है वो, तो ज़मीन से रिलेटेड चीज़ों पर खर्चा करना, एग्रीकल्चर लैंड, इस प्रकार की चीज़ों में भी आदमी इन्वेस्ट करता है। ठीक हो गया। और बारहवां भाव हमारी निद्रा को बताता है, तो शयन सुख होता है इसके जीवन में अगर बारहवें भाव का स्वामी भी बली हो और रेस्पेक्ट करने वाले प्लैनेट भी सपोर्टिव है। फॉरेन लैंड, फॉरेन पीपल, कहते हैं फॉरेन लैंड या फॉरेन पीपल के साथ कोई बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन तो नहीं रहता, क्योंकि केतु ज़्यादा बातचीत करने पर विश्वास नहीं करता है, लेकिन फिर भी फॉरेन लैंड से या फॉरेन पीपल से उसको हमेशा ही कोई ना कोई शुभ समाचार, इस प्रकार के समाचारों की प्राप्ति होती रहेगी। या ध्यान रखना है, जो भी अब इसको फॉरेन लैंड हर बार अमेरिका ही नहीं जाना आपको, जैसे फॉरेन लैंड कह दीजिए वो तो यूरोप और अमेरिका की बात कर रहे हैं, अपने प्रांत में भी, अपने क्षेत्र में भी अगर आप ऐसी जगह पर पैदा हुए जहाँ की भाषा कुछ और थी, लेकिन आपका पालन पोषण ऐसी जगह हो रहा है जहाँ की भाषा कुछ और है, तो आप उसको कह सकते हैं कि ये भी हमारे लिए एक अल्टरनेट लैंड या फॉरेन लैंड की तरह ही है। अब मान लीजिए किसी का जन्म तमिलनाडु में हुआ, तमिल भाषा में ही उसका पालन पोषण हुआ, लेकिन वो मैच्योर होने के बाद पंजाब में ही उसकी कर्मस्थली बन गई, पंजाब में उसको जीवन बीत गया, तो ये भी उसके लिए एक फॉरेन लैंड की तरह ही है। तो उस अंतर को जानना आपको। स्पेशली कहते हैं कि जैसे shani, राहु, केतु और शुक्र के जैसे प्लैनेट अगर फॉरेन लैंड के प्लैनेट के साथ अच्छा संबंध बना रहे हैं तो फिर वो म्लेच्छों की धरती यूरोप या अमेरिका तक लेकर जाते हैं। लेकिन हमारे ही कोई प्लैनेट जो संबंध बना रहे हैं तो फिर वो प्लैनेट आपको अपने देश में एक फॉरेनर की तरह रखते हैं। तो वो संबंध आपको जानना है कि shani, राहु, केतु, इनका फॉरेन लैंग्वेज या फॉरेन लैंड पर एकाधिकार है। ठीक है, तो केतु का भी इसमें नाम तो आ ही रहा है, तो कहीं ना कहीं इस प्रकार का संबंध तो बनता ही है। लेकिन अगर मंगल भी सपोर्टिव हो फिर तो कहना ही क्या, फॉरेन लैंड में की गई इन्वेस्टमेंट से आपको अच्छा फायदा हो जाता है।
फिर हम आगे बढ़ते हैं, पाँच छः सात, सातवीं दृष्टि को काउंट नहीं करना है। आठ नौ, नौवीं दृष्टि से केतु आपके चतुर्थ भाव पर नजर बनाए हुए हैं मीन राशि में। चतुर्थ भाव होता है माँ का, हमारे खुद के घर का, वाहन, जीवन में सुखों का, एजुकेशन एबिलिटी, educational इंटरेस्ट। तो बारह नंबर पड़ रहा है यहाँ पर, केतु का प्रभाव यहाँ सपोर्टिव माना जाता है। मीन राशि को सपोर्ट करने वाला है केतु। तो उनकी जो माता श्री होंगी वो इंटेलिजेंट हैं, बुद्धिमान हैं, और बुद्ध कहा जाता है बृहस्पति का रोमांटिक फेस रिप्रेजेंट करता है। तो हास्य विनोद भी पसंद करते हैं, समझदार हैं बहुत, हंसी मजाक पसंद करने वाले। केतु के कारण व्यक्ति वैसे उनसे ज़्यादा बातचीत नहीं करता, जो भी जातक होगा कम बातचीत करता है, लेकिन उनके साथ हमेशा ही उसके मधुर संबंध होंगे। एक तो होता है भाई बहुत ज़्यादा टॉकेटिव है व्यक्ति, बहुत ज़्यादा बातचीत करता है, यानी व्यक्ति के माता की पर्सनैलिटी पता लगती है यहाँ से। तो केतु की दृष्टि बता रहा है कि वो बहुत चार्मिंग नेचर है मदर, फिर भी वो कम शब्दों का उपयोग करना बेहतर समझते हैं केतु के कारण। और केतु का पॉजिटिव इंपैक्ट है, तो इसका पूरा पूरा फायदा मिल रहा है जातक को। फिर बात कर लेते हैं भवन की। भवन बृहस्पति के प्रभाव से प्रभावित है और केतु की दृष्टि बताती कि आदमी अपने भवन को लेकर कोई भी एक प्रकार अहंकार, दिखावा ऐसा नहीं करता है, और ना ही ज़्यादा भवन के कार्यों में इन्वॉल्व होना चाहता है। लेकिन इसका कभी भी दुष्परिणाम जातक को नहीं मिलेगा, क्योंकि केतु सपोर्टिव राशि को देख रहा है। वाहन भी वो ऐसा पसंद करता है जो ज़्यादा भड़कीला ना हो, ज़्यादा शो ऑफ करने वाला ना हो। राहु तो बहिर्मुखी है, वो ज़्यादा से ज़्यादा शो ऑफ करता है इन विषयों पर, लेकिन केतु डिसेंट है इन विषयों को लेकर। तो अपने मकान में वो ज़्यादा चटक कलर नहीं कराना चाहता है, आप दूसरे से कम रखना चाहता है अपने मकान को, दूसरे से कम रखना चाहता है अपने वाहन को। तो ये वाली भावना यहाँ से स्पष्ट जान पड़ती है। चतुर्थ भाव में जैसे बृहस्पति स्वामी है इसका, अगर बृहस्पति पीड़ित है और फिर केतु की दृष्टि पड़ रही है तो उसका अर्थ होता है कि भाई वैसे व्यक्ति को कोई हृदय दोष जान नहीं पड़ता है, लेकिन अचानक जीवन में कभी कभार उसको फेफड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है, उसके हृदय में कोई पीड़ा होना शुरू हो जाता है, क्योंकि चतुर्थ भाव का स्वामी अगर कमजोर है तो फिर वो आपको हृदय रोग दे सकता है, फेफड़ों में समस्या दे सकता है। और केतु का यहाँ पर बलि होना गुप्त रूप से स्मोकिंग की तरफ भी इशारा करता है, तो उससे आदमी को बचना चाहिए अगर घर का मालिक कमजोर अवस्था में है तो। अगर बृहस्पति कमजोर अवस्था में नहीं है, मजबूत है अगर बृहस्पति, तो फिर वो जैसे कई कल्चर में तो हुक्का वगैरह पीना शुभ अच्छा भी मानते हैं, अपने कल्चर का पार्ट मानते हैं, फिर वो एक्सेप्टेबल हो सकता है। लेकिन हम धूम्रपान को वैसे निषेध की ही दृष्टि से देखेंगे, अगर हमने कल्चर के साथ अटैच किया, मान भी लिया है, फिर भी धूम्रपान तो एक मजबूरी ही है। यानी हर प्रकार का, ये भी एक प्रकार का नशा हम जानते हैं, इसमें निकोटीन होता है, तो वो एक चैलेंज, मतलब एक नशा का माने यानी हमारी कमजोरी तो वो है ही। तो इस चीज़ से आपको दूरी बनानी चाहिए, स्पेशली तब जब फोर्थ हाउस का जो लॉर्ड यानी भावेश कमजोर हो फोर्थ हाउस का। तो clear. Educational interest, educational ability की बात करें तो आदमी वो चीज़ें जानना चाहता है जो सामान्य व्यक्ति की पकड़ में नहीं है, क्योंकि यहाँ मीन राशि वैसे भी बृहस्पति का ब्राह्मण रूप है, बढ़िया है पढ़ाई लिखाई में, और केतु सामान्य जन से ज़्यादा अटैचमेंट नहीं रखता है, डिटैच करता है। तो फिर ऐसा व्यक्ति रिसर्च, अपने कोई ऐसे अध्ययन करने हो, वो उसके लिए बहुत अच्छा माना जाता है। क्लियर। तो कुल मिला के केतु अगर यहाँ चंद्रमा केंद्र में आ जाता है तो बहुत अच्छे परिणाम देता है, और अगर चंद्रमा केंद्र में नहीं आता है तो फिर ये कंडीशन बेस है, फिर केतु का जो प्रभाव वो बिगड़ जाता है। लेकिन दृष्टियों से ये अपनी चीज़ों को पूरी तरह मैनेज करने का प्रयास करता है, क्योंकि उसकी दोनों दृष्टियां जल तत्व राशियों में जा रही हैं। आज की क्लास के लिए इतना ही। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।